आज का हमारा टॉपिक है कम्प्लीशन ओफ कॉस्ट अकाउंटिंग साइकल यानि इसमें हम लोग कॉस्ट अकाउंटिंग साइकल में जो चीजें रह गई हैं वो समझेंगे और कम्प्लीट कॉस्ट अकाउंटिंग साइकल को देखेंगे यह क्या होता है cost accounting cycle हम लोग कहते हैं किसी भी ऐसी industry या ऐसी company जहां पहले चीज़ें produce होती है और फिर sale होती है वहाँ एक पूरे cycle एक पूरे system के तहट जो है तमाम जो cost है वो count for की जाती है जैसे पहले material उसकी general entry की जाती है उसको accounting के process के तहट record किया जाता है उसके बाद labor और यह हम बात कर रहे हैं उस industry की जहां पहले production हो और फिर sales हो और जहां पर सिर्फ services provide की जाती हैं वहां पर यह पूरा system follow नहीं होता है इसकी need वहां पर नहीं होती तो पहले material को record किया जाता है material के बाद उस material को बनाने के लिए जो labor काम कर रहे होते हैं और कुछ extra labor जो के हम लोग जिसे indirect labor केते हैं फाइव अगरा के लिए काम कर रहे होते हैं उनको record किया जाता है उसकी general entries की जाती है फिर factory overhead को किया जाता है यहां तक हमने complete तीन वीडियो की जिस पर हम लोग ने material को understand किया labor को understand किया factory overhead को understand किया इसके बाद हमारे पास है fourth पर अगर हम देखे तो यह है transfer of cost to finish goods तो यहां तक जो cost लगी होती है उसको फिर finished goods में यानि completed goods की cost के तोर पर transfer किया जाता है और इसकी general entry पास की जाती है इसके बाद हम लोग आगर बढ़ते हैं फिर sale होती है फिर देखा जाता है इसके इलावा और कौन सा खर्चा है फिर यह सारे एक्समेसे ज जो fourth है इसको understand करते हैं और फिर हम आगे उसके बाद बढ़ते हैं तो जिसवक्त cost लग चुकी होती है और cost को फिर finished goods में transfer किया जाता है तो फिर हम लोग क्या general entry pass करते हैं वो हम लोग देखते हैं हम लोग उस वक्त फिर finished goods control account को debit करते हैं और यहां पर लिखते हैं कि work in process control account credit ह हो गया क्योंकि जिस वक्त कॉस्ट आ रही होती है काम process में हो रहा होता है और चल रहा होता है तो हम work in process control account को credit कर देते हैं फिर जब यह complete हो जाता है और इसकी जगा सारी के सारी cost को finished goods में record कर लिया जाता है जो भी amount होंगी वो हम इसके सामने लिख लेंगे अब यहां पर कॉणर के मताबिक यहां प्रोसो बन रही है क्योंकि जहां छोप मुन हमंधे लिखनी है वहूं कहां से sel की टो हमें पता चलेगा पहले यह जानने के बात के job watching यह दो सकास्ट शनमर क्या होती है थे भी हम भीस से पहले देख चुके हैं जाबर कॉस्टिंग में यह होता है क एसे चीजें जिसके लिए कस्टमर हमें कस्टमाइज चीजें होती है, कस्टमर ओर देता है, कि आप ये चीज जो है, इस ओरर के मताबक ऐसे ही बिनाई जाएगी, जैसे बहुत सा प्रिंटिंग वर्क जो है, वो कार्ड किसी की शादी के बनने हैं, तो जैसे वो कहेंगे, उस हम लोग जॉब कॉस्स शिद से अमाँट एपा रहे हैं, तो उसके लिए हम लोग किन अंट्री पास करेंगे, और अगर हम लोग प्रॉसर स्पोड सीट से उठा रहे हैं, जिसे हम और प्रोडॉक्शन रिपोर्ट कहते हैं, तो पिर हम लोग फिर तो यह वरी ऑन्ट्रीं प हो रहा होता है तो हां सारा आयल जो है वो सब के लिए एक ही जैसा आयल रिफाइन हो रहा होता है तो उसके लिए जो प्रॉसेस के तहर सिस्टम चल रहा होता है वो हर कस्टमर के लिए होता है उसके लिए प्रॉसेस कॉस शीट या कॉस प्रोडक्शन रिपोर्ट बनाई जाती अब जब job cost sheet बनाई जा रही होती है, वहां से चीज को directly customer को sometime transfer कर दिया जाता है, तो उस case में हम जनरल entry क्या pass करेंगे, उस case में sometimes यह होता है, कि हम finished goods में चीज को transfer नहीं करते हैं, क्योंकि चीज directly customer की तरफ जा रही है, तो हम इंट्री उसकी ऐसे करते हैं, cost of goods sold, जितनी चीजें sale करती हैं, वो debit होई और work in process control account को हमने credit करती है, यह हम बात कर रहे हैं, job cost sheet के थ्रू जो amount आती है, और यह अगर हम लोग customer की need की base पर job order costing, जो है, वो हमारा business is nature का है, कि हम इसके मताबिक चल रहे हैं, तो हम directly entry कर सकते ह हैं, और अगर process है, हमारा business के process के तहत हम लोग काम करते हैं, और फिर हमारा product final बनता है, तो उसको हम लोग पहले ऐसे record करेंगे, finished goods control account to work in process account, फिर finished goods को close किया जाता है, finished goods को credit करके cost of goods sold को debit किया जाता है, तो यह था हमारा fourth step, और इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, हम लोग finished goods जो बन चुकी होती हैं, उनको sale करते हैं, तो अगर हम लोग job costing system को follow कर रहे हैं, और ऐसा business है, तो वहाँ पर तो sale भी cost of goods sold को भी हमने साथ ही लिख दिया, और work in process को credit कर दिया, और अगर process है, या इसके बाद जो next step है, उसमें sale of finished goods होती हैं, तो वो sale किस तरह से होती हैं, और फिर उसके किस तरह से journal entry हम करते हैं, वो हम लोग देखते हैं, sale of finished goods को हमने लिखा, और इसकी journal entries क्या होती है, पहले हम लोग record करते हैं, cost of goods sold को, और close करते हैं finished goods control account को, जैसे हमने इस से पहले उपर देखा था, इसके बाद जो sale हमने की है, वो अगर हमने cash, जितनी amount cash पर sale की ह है, वो cash में चली जाएगी, cash debit हो जाएगा, और जिन sales के लिए हमने amount वसूल नहीं की, उससे receivable में लिख देंगे, जैसे अगर हम लोग यहां पर amount ही लिखकर understand कर लें, तो बहतर हमें समझा जाएगा, sales control account हम लोग credit करते हैं, यानि अगर हमारी sale हुई है business की 5 lakh, और इन 5 lakh sale मे से हमारी जो 3 lakh sale है, वो है cash sale, और यहां हम cash के सामने लिख देंगे, और जो हमारी sales के तरू हम amount वसूल नहीं हुई, वो है 2 lakh, तो इसको हम लोग यहां पर लिख देंगे, अब यह amount कहां से आती है, यह amount के लिए हमारे पास जो evidence है, वो evidence है हमारा sale invoice या shipment order, तो sale invoice क्या है, कि ज customer को invoice issue करती जाती है, और उस invoice की copy रख ली जाती है, ताकि जब भी general entries करनी होंगी, उस invoice को देखकर entries करते जाएं, और वो हमारे पास सबूत के तोर पर भी रहती है, इसके इलावा अगर कोई चीजें बाहर भीजी जा रही है, तो जितने shipping order है, हर month के end पर उनकी summary देखी जात है, तो इस तरह से हम लोग फिर उतनी goods को finish goods को credit कर देते हैं, और उनकी cost को charge कर देते हैं, income statement में, तो sale of finish goods करते हो, क्या general entry की जाती है, और कहां से data लिया जाता है, यह हमने देखा, इसके बाद हम लोग आगे देखते हैं, अगला step हमारा क्या होता है, यह हमने देख लिया, sale हो जाती हैं चीजें, उसके बाद हम लोग यह देखते हैं, कि जो marketing department काम कर रहा है, advertisement के लिए, administration department काम कर रहा है, जो सब चीजें मैनेज करने के लिए, और जो इसके इलावा, अगर हमारे business के कोई legal fee है, lawyer की हमने services ली है, या audit की हमें fee देनी है, तो यह सब जो हमारे खर्चें हैं, इनकी हमने क्या journal entry पास करनी है, तो market and administration overhead को हम लोग देखते हैं, marketing या administration overhead के लिए, जो हम लोग journal entry पास करेंगे, वो marketing overhead expense को, या marketing overhead account हमारा debit, और अगर हम लोग ने expense pay कर दिया है, तो cash credit हो जाएगा, क्यूंके cash हमारे पास ते जा रहा है, अगर हमने expense उसी वक्त pay नहीं किया, तो हम voucher payable को credit करेंगे, क्यूंके हम लोग voucher payable लिख देंगे, और इसको अपनी liability में show कर देंगे, कि इतनी amount हमने pay करनी है, और इसी तरह administration overhead, इसके लिए भी हम लोग administration जो है, administration का expense उसको debit करेंगे, और ये debit होगा, और दूसरी चीज़ voucher payable लिखेंगे liability में, अगर pay नहीं किया, अगर pay कर दिया है, तो cash हमारा credit हो जाएगा, इसके बाद जो हमारा आखरी step है, वो ये है, कि जितने expense हुए हैं, या जो भी sales के तरूब amount आई है, उसे हम close करते हैं, या उसे ले कर जाते हैं, हम income statement में, तो हम लोग जो sales हैं, उसके वो जब credit की जाती हैं, और जब income statement में transfer कर देते हैं, तो वो account close कर देते हैं, यानि उसको debit कर देते हैं, और फिर income statement credit हो जाती है, sales की amount से, अब इसके इलावा ये हमने sales की बात की, अब अगर expenses हैं, तो उन expenses के लिए हम लोग किस तरह से उनको close करते हैं, expenses के जो normal nature है, उसे debit किया जाता है, और जिस वक्त expenses को close करना है, तो तमाम expenses को हम लोग जैसे cost of goods sold, marketing जैसे हमने देखा, administration overhead देख को इन तमाम expenses की amount से debit करतेंगे, तो यहां पर हमारा जो cost accounting cycle है, जो cost है, सारी की सारी हम लोग income statement को, या जो sales के थूँ अमाउंट आई है, सारी की सारी, जितनी भी sales होई है, amount आई है या नहीं आई, credit और cash, दोनो sales, सारी की सारी हम income statement में close करतेंगे, तो यहां हमारा ये cost accounting cycle complete हो पहले material को record करते हैं, फिर labor को, फिर factory overhead को, फिर वो सारी goods बन चुकी होती हैं, walk in process में होती हैं और finish goods में transfer की जाती हैं, और फिर हम लोग finish goods को लिखते हैं, और फिर marketing administration cost भी देखते हैं, और फिर तमाम cost और तमाम sales की amount income statement में close करते हैं, तो इस video में हमने complete cost accounting cycle को understand किया, औरे हमां, ट अजया है जिक questão करते हैं, करते हैं,पार करते हिर तो, पर झाउया हैं, बार प्रॉण तो, थामने immer सारा हैं, प्रॉण, फπά्मकर समयार, फिर कम करते हैं, तो बेचान काम को अन्हार काम हैं, तो चाहिएन हैं, फिर देखते हैं, ट्र को पहिसे दोने की हैं से 750